Waqf board की बेहिसाब संपत्तियों और उसके अधिकारों को लेकर Waqf Board के कानून में संशोधन करने को लेकर जब ये बिल पेश किया गया और JPC तक पहुंचा, इस बीच दुनिया भर के मुस्लिम संगठनों की तरफ से इस पर विरोध जताया गया और कई तरह की वीडियोस, कई तरह के सोशल मीडिया पोस्ट्स रखे गए और इसका विरोध जमकर हुआ है। नमस्कार, मैं हूं आशीष त्रिपाठी। News18 के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत स्वागत है। जो कि Waqf Board संशोधन अधिनियम लाए जाने को लेकर कई तरह के विरोध देखने को मिल रहा है। हालांकि अभी ये मामला JPC के पास है और संयुक्त संसदीय कमेटी इस बारे में क्या फैसला लेगी आगे आने वाले समय में ये तो स्पष्ट हो ही जाएगा, लेकिन ये बिल फिलहाल संयुक्त संसदीय समिति ही के पास है और सुझाव देने की जो समय सीमा है वो पूरी तरह से खत्म हो चुकी है। चूंकि सुझाव इस पर मांगे गए थे, लेकिन जो सुझाव आए हैं इस बारे में भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता निशिकांत दुबे और इस कमेटी के सदस्य के द्वारा ये बात उठाई गई है कि एक करोड़ पच्चीस लाख जो विरोध पत्र आए हैं वो लगभग एक ही जैसी भाषा में हैं और इस पर उन्होंने आशंका ये भी जताई है कि हो सकता है कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लिखकर किसी एक शख्स ने ही भेजे हैं। इस तरह की चिंता भी इस पर जताई गई है। जानकारी ये मिल रही है कि JPC के वरिष्ठ सदस्य निशिकांत दुबे ने JPC के अध्यक्ष जगदम्बिका पाल को पत्र लिखा इसके संबंध में और उन्होंने इस पर गंभीर आरोप लगाए हैं, जिसमें उन्होंने वक्फ संशोधन बिल को तत्काल प्रभाव से रद्द किए जाने की भी बात कही है, क्योंकि इन सुझावों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए भेजे जाने की भी संभावना यहां पर जताई गई है। Waqf Board की जो असीम संपत्तियां हैं, उसके जो अधिकार क्षेत्र हैं, उन्हें नियंत्रित करने और उनमें काट-छाट करने और पर कतरने जैसी बातें भी सामने आई थी, उसके लिए ये संशोधन बिल लाया गया था। दरअसल इस पूरे घटनाक्रम को लेकर संयुक्त संसदीय समिति के अध्यक्ष जगदम्बिका पाल को लिखे गए पत्र में निशिकांत दुबे ने कहा कि इसके पीछे अंतर्राष्ट्रीय इस्लामिक संगठनों की ताकत काम कर रही है, जिसमें बीजेपी सांसद ने आरोप यह भी लगाया कि भगोड़े इस्लामिक कट्टरपंथी जाकिर नाइक और अन्य हमारे देश के युवाओं के बीच भ्रम फैला करके वक्फ संशोधन बिल के जरिए उन्हें सरकार के खिलाफ करने की योजना बना रहे हैं। ये योजना पूरी तरह से सफल नहीं होने दी जानी चाहिए, क्योंकि ये देश के लिए भी एक बड़ा खतरा हो सकती है। उस पत्र में इस बारे में जिक्र किया गया था। दरअसल पत्र में दावा यह भी किया गया कि जाकिर नाइक JPC को सबमिशन से भरने में उसके नेटवर्क की किसी भी संलिप्तता की पूरी तरह से जांच पहले होनी चाहिए और अगर इसमें सच पाया जाता है तो भारत की विधायी स्वतंत्रता पर यह सीधा हमला होगा। बहरहाल इस पूरे विषय को लेकर भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने चिंता भी जताई है। उनका यह भी कहना है कि आखिर इतनी बड़ी संख्या में लोगों ने अपनी बात कैसे रखी और इसके पीछे कोई अभियान नजर आता है जो अघोषित रूप से चलाया गया है।
भारत की संप्रभुता के खिलाफ और भारत में निर्णय लेने की जो क्षमता है, भारत के निर्णय लेने की ताकत को प्रभावित करने का भी ये प्रयास हो सकता है। हालांकि इस बारे में दुबे ने समिति के चेयरपर्सन जगदम्बिका पाल से मांग की है कि वे गृह मंत्रालय से इसके बारे में जांच के लिए जरूर बात रखें। आखिर वे कौन लोग हैं जिन्होंने वक्फ विधेयक को लेकर इतने सुझाव भेज दिए। दरअसल कई मुस्लिम मौलवियों की ओर से भी, लोगों से भी ये अपील की गई है कि वे अपना विरोध ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज कराएं और इसके अलावा कई जगहों से तो सड़कों तक पर घूम घूम कर ऐलान करने के वीडियोस भी सोशल मीडिया पर सामने आते रहे हैं। बहरहाल अब इस चिंता को लेकर क्या विषय रखे जाते हैं, गृह मंत्रालय इस पर क्या निर्णय लेता है, इसके लिए हमें कुछ और इंतज़ार करना होगा। लेकिन waqf board के पर कतरने जैसे और उनकी शक्तियों को, उनके अधिकारों को सीमित करने के बारे में यदि विचार किया जा रहा है और इस पर अगर कार्रवाई हो रही है और एक करोड़ पच्चीस लाख पत्र इसके विरोध में आते हैं, तो क्या आपको भी इसके बारे में लगता है कि ये किसी तरह की भारत के खिलाफ साजिश है? इस वीडियो को लेकर भी अगर आप कोई कमेंट करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आपका वेलकम रहेगा।